तो क्या सच में BattleGrounds mobile India का नेम रिसेंटली चेंज हुआ है? एंड अगर आप अभी जाते हो अपने ऐप इंफॉर्मेशन के अंदर तो BattleGrounds mobile India का जगह BattleGrounds INDIA दिखाई देगा आपको एंड्रॉइड के अंदर। एंड अगर आपके पास आईओएस डिवाइस है वहां पर सिर्फ और सिर्फ BattleGrounds दिखाई दे रहा है ऐप इंफॉर्मेशन के अंदर।
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
एंड ऑनलाइन गेमिंग के जो रूल्स एंड रेगुलेशन आने वाले थे INDIAN GOVT की ओर से, फाइनली देखने को हमें मिला है। तो इस वीडियो के अंदर रूल्स के बारे में भी थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे, तो वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है, पूरा एंड तक देखना। सबसे पहले जो अभी रूमर्स फैल रहा है उसको क्लियर करते हैं। अगर आप ऐप इंफॉर्मेशन के अंदर जाते हो तो यहाँ पर BattleGrounds mobile India आपको देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ BattleGrounds INDIA देखने को मिलेगा। तो रिसेंटली इसके रिलेटेड काफी बड़ा एक रूमर फैला है कि भाई BattleGrounds mobile India का नेम चेंज होकर BattleGrounds INDIA हो चुका है, पर ऐसा नहीं है। आपको पता होगा अभी BGMI 2.1 update के अंदर रन हो रहा है, तो 1.4 अपडेट के अंदर भी देख सकते हो सिर्फ BattleGrounds INDIA ही लिखा हुआ है। एंड आईओएस के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर 1.5 अपडेट चल रहा है वर्जन, तब भी यहाँ पर सिर्फ BattleGrounds लिखा हुआ है। तो कह सकते हो जब से BGMI launch हुआ है तब से यही नाम है, अभी इसके अंदर कोई भी चेंजेस ऐसा नहीं हुआ है। तो एक तरीके से ये एक फॉल्स रूमर्स है, तो जो लोग इसको सच मान रहे थे मैंने एकदम क्लियरली प्रूफ के साथ आपको बता दिया कि रियल सच क्या है। अभी बात करते हैं जो ऑनलाइन गेमिंग के जो न्यू रूल्स एंड रेगुलेशन सामने आया है, काफी सारे चीजों के बारे में रूल्स के अंदर एड्रेस किया गया है। एंड एक तरीके से कह सकते हो ये एक पॉजिटिव न्यूज है, क्योंकि अभी एक ऑनलाइन गेमिंग का रूल सामने आ चुका है एंड इसको देख के ही BGMI relaunch होने वाला है, क्योंकि पहले कोई ऐसा ऑनलाइन गेमिंग के रूल्स एंड रेगुलेशन नहीं था, तो कोई सा भी गेम किसी भी रीजन के चलते यहाँ पर बैन हो जा रहा था। पर अभी अगर BGMI इन सारे रूल्स को फॉलो करके फिर से रिलॉन्च होता है तो कह सकते हो इन फ्यूचर हमें कोई ऐसा बैन इशू देखने को नहीं मिलेगा। सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन SRO करके एक ऐसा ग्रुप को फॉर्म किया गया है जिसके अंदर एजुकेशनिस्ट है, गेमिंग कंपनी के स्टेक होल्डर्स है, आईसीटी एक्सपर्ट्स है, मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट्स है, ऐसे काफ़ी सारे लोगों का ग्रुप को फॉर्म किया गया है। अब से जो भी गेम्स आने वाला है या फिर मार्केट के अंदर जो भी सारे गेम्स अवेलेबल है उनको चेक करने वाले हैं। ऑनलाइन गेम कौन से कौन से है, रियल मनी गेम्स कौन से कौन से हैं। एंड आसान शब्दों में कहे SRO करके गवर्नमेंट की ओर से एक नया सेक्टर को फॉर्म किया गया है जो कि ऑनलाइन गेमिंग का सेक्टर को देखने वाले हैं। एंड जो भी गेम्स अवेलेबल है या फिर आने वाले हैं उनको ये लोग चेक करेंगे। तो पहला रूल तो ये है सारे गेमिंग कंपनी के लिए कि कोई सा भी ऐसा गेम जो कि SRO ने अभी परमिशन नहीं दिया है, वेरीफाई नहीं किया, उस गेम को होस्ट नहीं कर सकते, पब्लिश नहीं कर सकते, ऑनलाइन के अंदर कुछ भी उस गेम के रिलेटेड शेयर नहीं कर सकते। सेकेंड रूल की बात करें, जैसे कि दो टाइप को गेम को डिवाइड किया गया, एक रियल मनी गेम, दूसरा ऑनलाइन गेम। तो SRO के परमिशन के बिना कोई भी कंपनी अपने गेम को ऑनलाइन गेम बोल के यहाँ पर, पर एडवर्टाइज नहीं कर सकता, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे रियल मनी के गेम्स हैं जो कि अपने आप को ऑनलाइन गेम बोलते हैं, उस हिसाब से एडवर्टाइज करते हैं, उस हिसाब से प्रमोशन करते हैं, पर अब से ऐसा नहीं होने वाला। तो तीसरा रूल ये है कि SRO अब से चेक करने वाला जो भी गेम आएगा वो 18 प्लस है कि नहीं, उस गेम को खेलने से भाई आउटकम क्या आ रहा है, एंड उस गेम को खेलने से साइकोलॉजी इफेक्ट्स क्या देखने को मिल रहा है, या फिर उस गेम के अंदर सेल्फ गार्ड है कि नहीं, या फिर पेरेंटल कंट्रोल है कि नहीं, एंड उस गेम के अंदर कितना एडिक्शन है, ये सब कुछ चेक करके कह सकते हो एक गेम को अब से अप्रूवल मिलने वाला है। चौथा पॉइंट के अंदर भाई SRO यहाँ पर सब कुछ चेक करने वाला है, लाइक यूजर का डेटा कहाँ जा रहा है, क्या पॉलिसीज है, या फिर अगर कोई ऐसा एप्लीकेशन है जिसके अंदर रिफंड होगा कि नहीं, मतलब फीस रिलेटेड सब कुछ क्लियर रहने वाला है। पहले जो प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ कंपनीज को होता था, अब से कह सकते हो कंपनी एंड यूजर के बीच यहाँ पर एसआरओ आ चुका है, तो कुछ यहाँ पर प्रॉफिट एसआरओ को भी जाने वाला है, मतलब गवर्नमेंट के पास जाने वाला है। एंड आखिरी रूल के अंदर ये भी मेंशन है कि कोई भी गेमिंग कंपनी हो या फिर ऑनलाइन गेम हो या फिर रियल मनी के गेम्स हो, फॉल्स इन्फॉर्मेशन वो लोग शेयर नहीं कर सकते या फिर फॉल्स एडवर्टाइजमेंट जो रहता है वो लोग नहीं कर सकते अब से, क्योंकि काफ़ी सारे अपने ऐसे मिनी गेम्स के एप्लीकेशन देखे होंगे जिनका एडवर्टाइज के अंदर कुछ अलग चीज़ रहता है, जब हम लोग उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं कुछ अलग चीज़ देखने को मिलता है। तो अब से ऐसा नहीं होने वाला। तो मुझे जितना रूल सब पढ़ के समझ आया है कि अब से भाई एसआरओ सब कुछ चेक करने वाला है, उसके बाद ही जो भी गेम पब्लिश होगा वो उसके बाद ही होने वाला है। तो एक तरीके से कह सकते हो अभी कंपनी एंड यूज़र के बीच में एसआरओ आ चुका है, सब कुछ चेक होकर उसके बाद ही यूजर्स के पास गेम आने वाला है। एंड अगर एसआरओ से वेरीफाई नहीं होता है, जो भी रूल्स है वो क्लियर नहीं होता है, तो कह सकते हो गेम पब्लिश ही नहीं होने वाला, उसको पहले ही उसको रोक दिया जाएगा पब्लिश होने से। बाकी अगर बीजीएमआई की बात करें, अगर सारे रूल्स फॉलो करता है बीजीएमआई तो बहुत जल्द हमें गेम देखने को मिल सकता है। पिछले वीडियो के अंदर बीजीएमआई कब तक आ सकते हैं उसके बारे में मैंने डिटेल में बात की, अगर आपने नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड के अंदर वीडियो आ रहा है, चेक कर लेना। बाकी एक नया गेम भी आने वाला है यूजीडब्ल्यू, जो कि कह सकते हो इंडिया के अंदर बीजीएमआई को टक्कर दे सकते हैं या फिर बीजीएमआई को रिप्लेस भी कर सकता है। तो राइट साइड के अंदर वीडियो आ रहा है, चेक कर लेना। तो चलो फिर मुलाकात होगा और एक नया वीडियो के साथ, तो चलते हैं, have a nice day.